Atiq Ahmed इतने बड़े माफिया और डॉन 44 साल से उत्तर प्रदेश में इनका राज रहा है। अपराध का पर्याय, खौफ का पर्याय Atiq Ahmed और उसका भाई अशरफ। देखिए कल सरेआम तीन अज्ञात लोग आते हैं और गोली मारकर Atiq Ahmed और अशरफ की हत्या कर देते हैं। इसके बाद से यूपी में शायद ही कोई चैन की नींद सोया है। यहां yogi adityanath बुलडोजर बाबा लगातार इस बात को लेकर जायजा ले रहे हैं और देखिए यहां पर विपक्ष के पास एक मौका तो जरूर मिल गया है। माफियागिरी का तो अंत हो गया, लेकिन कहा जा रहा है कि विपक्ष के पास बहुत बड़ा मौका योगी सरकार को घेरने के लिए। और यहां पर देखिए योगी सरकार का बहुत बड़ा फैसला, डीजीपी के साथ अफसर के साथ मीटिंग लगातार चल रही है। सत्रह पुलिसकर्मी मौके पर जो तैनात थे सस्पेंड कर दिए गए। लगातार दो दो घंटे में मुख्यमंत्री yogi adityanath अलर्ट मोड पर हैं। Prayagraj में धारा 144 लागू। बहुत बड़ी घटना होती है दर्शकों, और पूरा यूपी नहीं कल पूरा भारत हिल जाता है। चलिए विस्तार से जान लेते हैं, हमारे साथ मौजूद है वरिष्ठ पत्रकार, राजनीति में इतनी गहरी इनकी कहीं ना कहीं सोच और समझ है कि आज ये आप सबको बताएंगे कि आखिर इतनी बड़ी हत्या पर असदुद्दीन ओवैसी ने कहा है कि सीएम योगी इस्तीफा दो। इसके साथ ही आपको बता दें अखिलेश यादव ने कहा कि आम जनता भी सुरक्षित नहीं है। असदुद्दीन ओवैसी का पलटवार और सीएम योगी के खिलाफ ये कहीं ना कहीं जो बयानबाजी है इसको जनता आपको समझना जरूरी है। अजय जी सबसे पहले बहुत स्वागत आपका इस बड़ी बहस में, और आप दर्शकों को बताइए सबसे पहला मेरा सवाल आपसे सर, क्या लगता है कल इस घटना ने सबको हिला दिया और इधर विपक्ष को मौका, ओवैसी ने इस्तीफा मांगा है, किस तरीके से सर देखेंगे और जनता को क्या संदेश देंगे?
देखिए, घटना जो हुई है बहुत निंदनीय हुई है कि पुलिस के रिमांड में किसी की हत्या हो जाए, वास्तव में निंदनीय है।
बिल्कुल। जी। जी। बिल्कुल।
और मैंने पहले भी कहा था कि असद की जो काउंटर हुआ था, मुठभेड़ हुई थी, वो ओरिजिनल था, वो ठीक था।
बिल्कुल।
और उस समय भी हम ये कह रहे थे कि अगर, अगर अतीक के साथ रास्ते में कुछ हो जाता है या होएगा तो ये बेहद गलत है।
हाँ हाँ। जी।
यहाँ पर क्या हुआ कि लगातार चूँकि खबरें ऐसी आ रही थी इस तरह का, तो हुआ क्या कि लोगों ने मौके का फ़ायदा उठाया, लोगों ने मौके का फ़ायदा उठाया।
हाँ। बिल्कुल। हाँ।
दूसरी आपको मेन बात बता दें कि ये घटना बहुत निंदनीय हुई, बहुत बुरा हुआ।
बिल्कुल निधन।
और असद भी एक माँ का बेटा था, उसके एक माँ के बेटे के हिसाब से गलत हुआ, मगर असद का, असद जब छोटा था तब फायरिंग करता था।
जी।
और ये अतीक का खुद कहना था कि मेरा काउंटर होगा या कोई सिलसिला मार देगा, ये बात कहते थे।
Atiq Ahmed को डर भी था अजय जी।
Atiq Atiq Ahmed ने कानपुर में भी एक सभा में ये बात कही थी और फतेहपुर में भी कही।
जी। जी जी जी।
दूसरी बात, इसमें कोई शक नहीं कि Atiq Ahmed अपराधी था, कई हत्याओं में इन्वॉल्व था, कई हत्याएं उसने ऐसी कराई, कई लोगों ने उसके खिलाफ शिकायत ही नहीं की, रिपोर्ट भी नहीं।
बिल्कुल। हाँ। जी।
दूसरी, अतीक के हम आपको बता रहे हैं, अतीक ने काफ़ी पैसा अतीक का लगा था पूरे देश में, देश के अलावा विदेश में।
बिल्कुल बिल्कुल।
वह ये था ड्रोन से सामान आने का तमाम वो उसके सबूत मिल रहे थे, इनपुट मिल रहे थे।
हाँ।
बॉम्बे की कई हस्तियों ने इनको सपोर्ट किया था, हैदराबाद की कई हस्तियों ने सपोर्ट किया था।
हम्म।
और ये जो मिस्टर ओवैसी बोल रहे हैं, इनके बारे में बता दें आपको, इसको पहले सपा में रहा और थोड़े दिन इसकी वाइफ बसपा में रही, थोड़े दिन, मगर बसपा से इनका कोई बड़ा नाट नहीं।
जी। जी। ठीक है ठीक है। हम्म।
अतीक ने खुलेआम राजू पाल का मर्डर किया था और अतीक ने स्वयं स्वीकारा था अभी कल और परसों के उसमें कि उसने शाइस्ता से कहा था, उसने पैसे का अवेलेबल कराया, लगभग 80 लाख रुपए का अरेंजमेंट हुआ जिसमें 40 लाख रुपए एक जगह से, और अपने लड़के को स्पेशली कहा गया कि उसको मार दे, उस कहा था लड़के की मौत के लिए मैं जिम्मेदार।
बिल्कुल। हम्म।
अतीक ने यह भी बोला था तीन रोज पहले कि अब मेरी माफियागिरी खत्म हो गई, मैंने माफियागिरी, इसका मतलब मानता था कि मैं माफिया हूँ।
खत्म हो गई। जी जी जी। बिल्कुल।
ये जो हत्या हुई उसका बेहद गलत हुआ, बेहद निंदनीय।
निंदनीय घटना है जी अजय जी, सब लोग यही कह रहे हैं। अच्छा अजय जी, इसको आपने कोर्ट वाली बहुत अच्छी बात कही।
कोर्ट या स्वतः संज्ञान ले।
देखिए यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट को भी कहा जा रहा है।
दूसरी बात आपको बताना है, हाँ, कोर्ट स्वतः संज्ञान ले ले तो अच्छा होगा।
जी।
देखिए निष्पक्षता की बात है, मगर आपको बताना है कि अतीक की हत्या बहुत गलत हुई, हम फिर कह रहे हैं, मगर वहीं पे जो आंसू बहा रहे हैं, इस ओवैसी नाम के आदमी से पूछना चाहिए कि पाल घर के में जो निर्दोष साधु मारे गए थे, डंडी स्वामी मारे गए थे, आपको मालूम है डंडी स्वामियों का सबसे ज़्यादा सम्मान कौन करता था?
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। हम्म। बिल्कुल। जी।
जितने मुस्लिम धर्मगुरु हैं वो डंडी स्वामियों का बहुत वो करते थे सम्मान।
हम्म।
जाकिर हुसैन डंडी स्वामियों के शिष्य थे जो राष्ट्रपति बने। फखरुद्दीन अली अहमद डंडी स्वामियों को बहुत मानते थे।
हाँ।
उन डंडी स्वामियों को पुलिस की मौजूदगी में महाराष्ट्र में भून दिया जाता है, कई डंडी स्वामी मार दिए जाते हैं और काउंटर होता है।
जी।
उस समय की कांग्रेस की गवर्नमेंट खामोश रहती है।
हाँ।
और आपको बता दें कि ये बहुत गलत ये हुआ जो अतीक की हत्या हुई। वहीं पे आपको बताना है यूपी का बहुत बड़ा डॉन, टॉप अपराधी आदित्य राणा अभी मारा गया था मुठभेड़ में, दिखाई गई ओपन मुठभेड़, वो मारा गया, उस पर इतना हल्ला नहीं मचा।
जी। जी।
आदित्य राणा भी बहुत बड़ा अपराधी था, तमाम लोग मारे गए।
हाँ। हम्म।
उन्नाव का एक विधायक सेंगर, कुलदीप सेंगर, अभी तक जेल में, बराबर जेल में रहा।
जी, कुलदीप सिंह। हाँ।
उसका नाम आया था जबकि वो हत्या में शामिल नहीं था, मगर उसका नाम आया और नाम की वजह से ये था योगी राज में एक न्याय की बात।
हम्म।
मगर जो कल की घटना हो गई है, जो ये घटना हुई, ये काफ़ी निंदनीय। अब आया सवाल ये आया, क्या ये सरकार ने कराई या योगी ने? देखिए सरकार या वो इसलिए नहीं करा सकते, अगर कराते तो उनके पास काफ़ी हाथ थे, या पुलिस करती तो पुलिस के पास काफ़ी आते। ये बीच में चूंकि कई चीज़ें राज खुलने वाले थे और अतीक बहुत फाइनेंस करता था।
बिल्कुल बिल्कुल।
मैं आपको बता रहा हूँ कि उसको, उसको मुलायम सिंह जी इतना मानते थे कि पूछिए नहीं। मैंने एक फ़ोटो भी भेजी थी, मुलायम सिंह जी एक बार उनके घर गए थे तो उसका कुत्ता शेर जैसा लगता था। माननीय नेताजी बहुत अच्छे व्यक्ति थे।
और इसी बात का ज़िक्र आज तमाम पत्रकार कर रहे हैं।
और उसका उनका कुत्ता भी आगे निकला था, हाथ ऐसे किया तो एक जनों ने हाथ मिलाया था उससे, और वो लगभग 40-50 विधानसभाओं के वो देता था।
जी। हम्म। हाँ। ठीक है।
2017 के चुनाव के पहले उसकी टिकट फाइनल हो गई थी, उससे कंडीशन रखी गई थी कुछ विधानसभाओं का खर्चा उठाने के लिए।
हम्म। हाँ।
वो पाँच छः या दस बारह तक उठाने को तैयार था, चालीस तक नहीं। उसके बाद उसको टिकट नहीं दी गई, कानपुर के कैंट से उसकी टिकट फाइनल हो गई थी।
हम्म।
फिर अखिलेश जी ने उसकी टिकट नहीं दी। क्यों नहीं दी वो जाने ये जाने।
हम्म।
दूसरी आपको बता रहे हैं, उस वो इतना फाइनेंस करता था, लोगों को इतना पैसा देता था कि पूरे देश में उसका सब जगह पैसा लगा हुआ था। अबू सलेम से भी उसको सपोर्ट मिला। अबू सलेम से इतना बड़ा बदमाश, उससे भी बॉम्बे से।
अच्छा अजय जी, आईएसआईएस का कनेक्शन जरा दर्शकों को क्लियर करिए।
देखिए मैं आपको बता दूं, इसके पहले भी इसके काफ़ी लोगों से कनेक्शन पाए गए थे, मगर सपा की शासन में तीन बार आने पे इसकी हमेशा हिस्ट्री शीट वो हो जाती थी और इसकी फाइलें वापस हो जाती थी।
बिल्कुल। हाँ। ठीक है।
इसकी एलआईओ में इंटेलिजेंस डिपार्टमेंट में फाइलें थी, मगर सपा का इतना प्रभाव था चूँकि मुख्यमंत्री इसके साथ बैठते थे।
मतलब आपका कहना है कि समाजवादी पार्टी में कहीं ना कहीं इसको पाला पोषा गया है, एक्शन नहीं लिया गया।
अब आप अंदाज लगा लीजिए, <clears throat> Uttar Pradesh का पहला व्यक्ति था कि 27 बड़ी गाड़ियां कारें, बहुत बड़ी बड़ी गाड़ियां और बहुत कॉस्टली गाड़ियां एक साथ लेके 27-27 गाड़ियां निकलता था, एक साथ लेकर के निकलता था 27-27 गाड़ियां।
जी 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 जी। हम्म। हम्म।
और ये स्वयं में एक अपराधी था, मगर जो इसकी मृत्यु हुई तो अब ओवैसी जो बोलना है, इसको जब सपा टिकट नहीं मिली तो ओवैसी के करीब आया ये, इसकी वाइफ भी चुनाव लड़ी और कानपुर कैंट से लड़ने जा रही थी, इलाहाबाद से लड़ी, फतेहपुर से लड़ने जा रहा था।
हाँ। हाँ। ठीक है।
तो इसने हकीकत है ओवैसी की जो रैलियां होती थी <clears throat> वो इतनी महंगी होती थी, इतना बड़ा मंच बनाया जाता था, उसके पहले उसके आदमी आते थे जो एयर टिकट से आते थे, एयर टिकट से जाते थे, बढ़िया होटलों में ठहरते थे और बढ़िया इतना बड़ा मंच होता था।
हम्म।
मंच के बाद काफ़ी दूरी रखी जाती थी ताकि बीच में गैप रहे तो पीछे की ओर भी दिखाई दे, तो ये हो कि मैदान भर गया।
हम्म।
और इतनी टेक्निकल मीटिंग होती थी कि हिंदुस्तान में जैसे बड़े-बड़े नेताओं की, जैसे इंदिरा जी की होती थी किसी समय और प्रधानमंत्री की होती है और मुख्यमंत्री की होती है, उस लेवल का मंच सजाया जाता है।
ठीक है।
इस सब का फाइनेंस कौन करता था? इन सब का जो फाइनेंस करता था वो अतीक करने वाला था।
ठीक है।
ओवैसी को इसलिए तकलीफ हो रही है कि ओवैसी को वो ओवैसी की पार्टी को बहुत मजबूती देता था। अभी जो इलेक्शन हुए थे विधानसभा के, उसमें अतीक के ग्रुप ने इनके उसको बहुत सपोर्ट किया। तो योगी जी की एक खासियत है कि योगी जी ने कानून व्यवस्था के लिए, चाहे इनका खास हो या कोई भी, किसी को भी उन्होंने बक्सा नहीं है।
जी। नहीं बख्शा है।
यहाँ पे ये एकाएक घटना हो गई है। दूसरी आपको बताना है, जो ओवैसी ने कहा है कि उसके लिए ओवैसी इतना बड़ा बैरिस्टर है कि वो कोर्ट में मूव कर दे तो उसको जाने को मिल ही जाएगा।
हम्म।
ये पहले कर देते हैं, तो मिल जाता। दूसरे ओवैसी उस समय कहाँ थे, अखिलेश उस समय कहाँ थे जिस समय ये पालघर वाला हुआ था, इस पे बोलना चाहिए। आदित्य राणा पे भी कहना चाहिए कि आदित्य राणा का भी गलत हुआ। आदित्य राणा पे अपराध कम है, अतीक पे अपराध ज़्यादा है।
बिल्कुल।
एक व्यक्ति मरा वो दुख है, दुखदाई है, उस पे ये कुछ नहीं बोल रहे हैं।
हम्म।
दूसरे कोर्ट पे, तीसरा मुरादाबाद में लगभग बीस हजार से ज़्यादा मुस्लिम मार दिया गया था, ईद के दिन बेवजह मार दिया गया था। उस पे अगर ये एक शहीद स्मारक बना देते, वो वैसी आके एक बार आंसू बहा देते तो हिंदुस्तान का हिंदू मुस्लिम सब, चूँकि हिंदुओं को भी दुख हुआ कि मुरादाबाद में जिस तरह बे बेहिसाब से गोलियों से भून दिया गया था, वैसी को नज़र नहीं आ रही। मगर जो कुछ भी हुआ है, मगर ये तब, ये तबाही का दौर है और ये सियासत है, और सियासत की जगह न ले करके इसको हिंदू मुस्लिम न बांट करके गलत घटना हुई है और ये एक दुर्घटना हुई है, एक एक्सीडेंटल वो है जो निंदनीय है।
जी। जी। हम्म। ठीक है, मतलब देखिए आज यहां पर विपक्ष को दर्द शायद इसलिए हो रहा है क्योंकि देखिए बहुत बड़ा माफिया Atiq Ahmed, दर्शकों एक बहुत बड़ा नाम, और कहा जा रहा है कि इतने सालों से जो उत्तर प्रदेश में पनपा है तो बिना सरकारों की मदद से तो नहीं पनपा। अजय जी दूसरा सवाल मेरा आपसे ये बताइए, अभी सीएम योगी पर सवाल जो उठाए जा रहे हैं तो सीएम योगी की तैयारी क्या, तैयारी कितनी तेज, और अभी जो बैठकें बुलाई जा रही है उसका क्या असर होगा, क्या लगता है सीएम योगी कैसा एक्शन ले सकते हैं?
देखिए मैं आपको बता रहा हूँ, योगी जी ने जो किया है वो वास्तव में ऐसा किया कि एकदम से तुरंत ही पूरी रात सोए नहीं, तुरंत डीजीपी, डीजीपी अभी भी गए, उस समय तुरंत मीटिंग की, तुरंत वो किया, सब जगह धारा एक सौ चौवालीस लगा दी गई, सब जगह पुलिस घुस में आ गई।
जी। हाँ। हाँ। जी। जी। पुलिस की गाड़ियां गश्त कर रही थी। जी जी।
ये घटना एकाएक हुई है और इसमें काफ़ी बड़े नेताओं का नाम आ रहा था, काफ़ी बड़े नेता, काफ़ी लोग हमदर्दी दिखा रहे थे और काफ़ी लोगों ने, आप समझ लीजिए, कुछ जगह लोग इलाहाबाद में हल्की सी पत्थरबाजी भी कुछ जगह लोगों ने की।
हाँ। ठीक है। जी जी जी।
लोगों के आप सुन लीजिए सभी राजनीतिक पार्टियों में मीटिंग हो गई और धड़ाधड़ मीटिंग हुई है।
हाँ। ठीक है।
कुछ विपक्ष के दलों ने धड़ाधड़ मीटिंग की, उन्होंने अपने सब जगह फ़ोन किए कि बिल्कुल अलर्ट मोड में आ जाओ। और कल स्थित रात को ये करने की सुबह हो गई थी गृह युद्ध टाइप का छिड़वाने की, ये पॉलिटिकल लीडरों ने किया।
बिल्कुल। हाँ।
और आपको बता रहा हूँ, ओवैसी का बयान आ गया, अखिलेश का बयान आ गया, काफ़ी जगह मुस्लिम्स को हुसकाया गया, मगर मुस्लिम भी जानता है आम मुस्लिम अतीक के साथ नहीं था।
बिल्कुल।
अतीक के उस जो दूसरा मारा गया असद के साथ, उसकी बॉडी लेने के भी उसकी माँ तैयार नहीं थी। माँ ने स्पष्ट कहा था मेरा बेटा है, ये हमें दुख है, मगर वो अपराधी था, वो गलत उसमें था, मैं उसकी मिट्टी नहीं लूँगा।
shooter Ghulam की मां और भाई ने।
हाँ, shooter Ghulam की माँ और भाई ने, और उसने योगी की बड़ाई भी की थी।
जी जी जी। जी।
हाँ, यहाँ पे योगी चूक गए, चूंकि ये घटना हो गई, इस समय चीफ मिनिस्टर कोई भी होता तो उसकी पोजीशन, मगर योगी जी को इसमें कराई।
एकाएक। जी जी।
मगर हुआ क्या है, सारे सिपाही सस्पेंड कर दिए गए हैं, सारे अधिकारी सभी को बयान देने से मना कर दिया, सब जगह अलर्ट हो गया, तीनों अपराधी हो गए, सब जगह पुलिस पहुंच के उनके घर वालों को हिरासत में ले चुकी है, हथियारों को, और पूरा।
बिल्कुल। जी। ठीक है। हम्म।
मगर इन हथियारों का कनेक्शन जो है वो निश्चित तौर पे कोई बहुत बड़ा राज छिपाने के लिए है, बहुत बड़ा राज छिपाने के लिए।
हाँ। बिल्कुल बिल्कुल। हाँ। हम्म।
चूँकि अरुण का और Lovlesh तिवारी का और उसका तीसरे का सोनू का, इन लोगों का जो है कहीं ना कहीं कोई कनेक्शन और कहीं ऊपर से कोई बहुत बड़े लेवल का, ये हिंदुस्तान में ऐसा हमेशा रहा, मैं आपको बता रहा हूँ।
हाँ। बड़ा कनेक्शन हो सकता है।
और श्यामा प्रसाद मुखर्जी का मर्डर हो गया, दीनदयाल उपाध्याय का मर्डर हो गया है, नेहरू जी वो क्या क्या नाम, इंदिरा जी का मर्डर हो गया और राजीव गांधी का मर्डर हो गया, संजय गांधी का भी मर्डर ही था, तमाम नेताओं के मर्डर हुए और हकीकत ये सब राजनीतिक थे।
ठीक है।
ये वो एक अपराध जगत का ही, मगर अंत ऐसे लोगों का ऐसा ही होता है।
ठीक है, बिल्कुल अजय जी, ठीक है अजय जी, बहुत शुक्रिया। दर्शकों, तो यहाँ पर अजय जी ने कहा है कि कहीं ना कहीं देखिए अपराधी का अंत ऐसा होता है और एक साल का अपराधी नहीं, चवालीस सालों से यूपी में काबिल। तो देखिए अजय जी का कहना है कि कहीं ना कहीं देखिए हत्या जो है वो साफ तौर पर गलत है। और यहाँ एक और बात दर्शकों, जनता लगातार गुहार कर रही है, इस मौके पर विपक्ष को एक होना चाहिए था, मतलब सरकार की कहीं ना कहीं सहायता करनी चाहिए थी। इतनी बड़ी हत्या हो जाती है, लेकिन आज विपक्ष के पास एक मौका मिल गया। देखिए पूरे अलर्ट मोड में Yogi police, योगी सरकार और योगी सरकार एक्शन के लिए जाने जाते हैं। ऐसे में देखना दिलचस्प होगा आखिर अतीक और अशरफ के हत्यारों के साथ क्या करती है यूपी सरकार। आपका बहुत शुक्रिया और जो भी आपकी राय हो आप कमेंट में बताइए। अजय जी आपका बहुत शुक्रिया, बहुत बारीकियों से आपने सरकार का जो काम है वो बता रहे हैं आप, और जो विपक्ष का हमला है वो किस सियासी एंगल को पनाह दे रहा है वो भी आपने जनता को बताया। बहुत शुक्रिया जनता, आपकी जो भी राय आप कमेंट में करिए।